हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे homeopathic medicine carica papaya के बारे में। दोस्तों इसका कॉमन नेम है पपीता, जिसको पेन पे के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए दोस्तों आज हम इसी के बारे में बात करते हैं। दोस्तों carica papaya पपीते के दूध से यह दवा तैयार हुई है। इसके बारे में कहा जाता है कि अगर खाना खाने के बाद इसकी मदर टिंचर पाँच से दस बूंद की मात्रा में अगर सेवन किया जाए तो यह पाचन क्रिया को बहुत ही मजबूती प्रदान करती है और खाने को पचाने में आसानी इससे होती है और यह दुर्बलता को, वीकनेस को दूर करती है। दोस्तों इसके जो मुख्य मुख्य लक्षण हैं जहाँ पे इसका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है उसमें गर्भपात, मंदाग्नि यानी वीक डाइजेशन, कंजक्टिवाइटिस, लीवर बड़ा हो उस केस में, स्प्लीन अगर बड़ी हो गई हो वहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर यूट्राइन डिसऑर्डर्स हो वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल होता है। दोस्तों अगर हम बात करें कि इसके स्टमक के कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं या एब्डोमेन के कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं, तो उसमें आप देखेंगे कि इसका लीवर और स्प्लीन ये दोनों चीज़ें इनलार्ज कर जाता है, बड़ा हो जाता है। उसके साथ साथ में अगर पेशेंट को फीवर हो, बुखार हो, डाइजेशन बहुत ही वीक हो पेशेंट का, खाना कभी-कभी बिना पचे ही पाखाना के रूप में निकल जाए, जो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दिन में कई बार होता है, जीभ पर सफ़ेद रंग की परत जमी हुई हो, दूध न पच पाता हो, और यह उन व्यक्तियों में पाचन क्रिया को बढ़ाती है जिनमें दूध के साथ-साथ मांस भी हजम नहीं होता दोस्तों। यानी दूध और मांस दोनों किसी पेशेंट को न पचते हों तो वहाँ पे इसका इस्तेमाल करने से दूध और मांस पचना शुरू हो जाता है दोस्तों। इसके अलावा ऐसे पेशेंट को आप देखेंगे कि भूख कम लगती है, पेट भरा भरा सा रहता है, हाथ पैर सूखे होते हैं, चेहरा पे लगता है तेजहीन होता है, खून की कमी हो, रक्तहीन हो चेहरा, ऐसा महसूस होता है, शरीर ऐसा लगता है जैसे कंकाल भर रह गया है, और आपको जैसा कि बताया मैंने आपको इसका जो स्प्लीन और लीवर होता है बड़ा हो जाता है, पेट फूला हो जाता है और खूब बड़ा हो जाता है पेट पेशेंट का। पेट के ऊपर मोटी मोटी शिराएँ फैली हुई दिखाई देती हैं। पेट के बल या किसी करवट भी पेशेंट न सो सकने के कारण चित्त ही सो जाता है। पेशेंट को स्टूल जो पास होता है दोस्तों, वह कभी कभी बिना पचे, जैसा कि मैंने आपको बताया, बिना पचे ही हो जाता है। स्राव होता है रक्त का, लाल रंग का, परिमाण में बहुत थोड़ा, आंखें पीले रंग की धसी हुई, प्यास पेशेंट को थोड़ी लगती है, दूध नहीं सुहाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। स्पेशली दोस्तों अगर बच्चों को दूध न सुहाए, उनको दूध अच्छा न लगे, उल्टी कर दें, बार बार लूज मोशन होने लगे, डायरिया होने लगे, तो वहाँ पे अगर आप बच्चों को carica papaya देते हैं तो इससे बच्चों को बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों। पेशेंट को देखेंगे कि स्नान करने की इच्छा नहीं होती है, भुनी या तली चीज़ खाने की बड़ी इच्छा होती है पेशेंट को। तो दोस्तों ये सारे लक्षण पर रोगी को अगर आप यह दवा देते हैं तो रोगी आरोग्य हो सकता है दोस्तों, सही हो सकता है। इसको पहले मदर टिंचर या वन एक्स चूर्ण को इस्तेमाल करें, उससे अगर पेशेंट को आराम ना हो तो पोटेंसी को बढ़ाते जाएं, टू एक्स थ्री एक्स तक लेके जाएं और इसको दिन में दो से तीन बार देना चाहिए। और जब आराम हो जाए तो मात्रा को घटा करके फिर इसका उपयोग करना चाहिए दोस्तों। स्त्रियों में इसके जो लक्षण पाए जाते हैं दोस्तों, यह मेंसेस की जो इरेगुलरिटीज़ होती है उसको दूर करती है, गर्भाशय को सिकोड़ने में सहायता करती है और गर्भाशय के मुख पर अगर इसका लेप कर दिया जाए तो गर्भपात हो जाता है दोस्तों। तो ये विशेष लक्षण है carica papaya के, जिसका उपयोग अलग-अलग बीमारी में इसका किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जब भी किसी का आप देखिए कि प्लेटलेट काउंट कम होता है तो वहाँ पे carica papaya का इस्तेमाल किया जाता है। इसके मदर टिंचर को यूज़ करने पर जो प्लेटलेट काउंट कम हुआ रहता है वो धीरे-धीरे बढ़ना शुरू होता है दोस्तों। तो प्लेटलेट काउंट में इसका बड़ा रोल होता है, इसका यूज़ किया जाता है। इसकी जो मात्रा यूज़ की जाती है दोस्तों, मदर टिंचर ज़्यादातर यूज़ की जाती है या वन एक्स थ्री एक्स जो ट्राइचुरेशंस होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये सारी जानकारी रही carica papaya के बारे में। इंडियन मेडिसिन में दोस्तों अभी बहुत सारी इस पर जानकारी होनी बाकी है, इसकी प्रूविंग और अच्छे से की जानी बाकी है। तो दोस्तों आज हमने बात की आपसे carica papaya के बारे में और मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो इसको लाइक करिएगा, अपने ज़्यादा से दोस्तों में शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइएगा ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नई जानकारी के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।